मेरा नाम है मुहमत वैस मेरा चैनल का नाम है स्काई मिग्रेशन कंसिल्टेंट्स एक दिवाब फिर आपके सामने हाजिरों कल वाली वीडियो को बार टॉपिक लेके जपान को लेके जैसे कि आपने जिन लोगों मेरी वीडियो दे की ती कि उसमें पता होगा कि मैंने काता है कि जपान से रेलिवेंट अभी मेरे पास अथेंटिक इन्फरमेशन नहीं है जिसके वह सब भी उसके फाइल प्रिपेशन के सर्विसिस की अगाज नहीं किया लेकिन आज अलहमदिल्ला मैं आपको से बताना चाहरा हूँ कि हम लोगों ने जपान के लिए सर्विसिस का अगास कर दी है अगर आप हमसे सर्विस लेना चाहरे है तो हमारी कंशिटेंसी फीस है जस्ट और जस्ट ट्वेंटी थाउजन बीस जार पे मैं आपको इस वीज़ा किस तरह आसिल कर सके जपान का मैं आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करूँगा कि बार तो अब सब कुछ एक तो मसमाझ लें के हमारी फीस से 20,000 फाइल प्रपेशन की जपान की अपॉइंबंट किसा लेनी होगी कितनी फीस पेकन नी होगी क्या क्राइट रिजियो होगा क्या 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 डाकुमेंटेशन रिक्वाइशन होगी मैं आपको सब कुछ वीड जमा करवा सकते हैं without इंबैसी फी दूसरी मज़े की बात यह कि आपको जो में चीसी मैंने कल काता है इंविटेशन लेटर रिक्वाइड होगा इंडिविजल अप्लाइग करेंगे लेकिन मज़े की बात यह कि यह मुझे मेरे क्लाइन नहीं कंफर्म किया कि उन्होंने कॉल किया जानजेब साब ने कॉल किया इंबैसी में उन्होंने काया जी कि मैंने कंफर्म किया कि आपको इमिन्टेशन लेटर की भी ज़रत नहीं पड़ेगी दो चीजी होगी ठर्ट इंग बोर्ट मोस्ट इंपोर्टन अपॉइन्मेंट आप अपॉइन्मेंट कैसे आज करने इशु दो यह आ रहा है जी इमेल्स करेंगे क्या अपकी अपॉइन्मेंट देंगे अगले अफ़ते के जाते हैं क्योंकि हम बंदा इसको डश पर जेगा मज़े की बात यह कि इस पर आपको लेने की ज़रत ही नहीं पड़े जैसा कि जिसने मेरी वीडियो कल देखी मैंने क कि नो से गयरा टाइमिंग है जो वेबसाइड प्यारा लेकिन मुझे कंफर्म नहीं है वही चीज़ कंफर्म होगी है कि नो से गयरा आप वाकिन जाके अपना पासपोर्ट समिट कर सकते हैं विदाओ इंविटेशन लेटर लेकिन डाकुमेंटेशन वही रिक्वाइड होग एप यह जाना पासपने अपने ओफिस के चार्ज जो और आपको चीज़ें परवाइड कर रहा हूं बैसे आपसे विजा प्रॉइज ने लेड़ी वह आपसे विजा करेगी अगर आपको विजा एशु करती है तो विदाओ अने चार्जेज व हो आपको विजा ग्राट कर स देगी अब दूसी बात यह के ओविसली स्टिकर विजा ही होगा यह विजा तो नहीं होगा सौथ को जी ने यह विजा स्टार्ट किया वह लेकिन जपान का इस वक्तिकर विजा ही है मतलब मैंना के मुक्सा दिया था वीडियो का के फीसिस हमारी जो हैं ट्वेंटी थाउजन है आपको ट्वेंटी थाउजन में जपान का विजा मिल जाएगा अगर आपके डाकुमेंटेशन स्ट्रॉंग है अगर आपको बैसी विजा एशू करती है तो पॉइंट इस डैट ठीक है और इस बैसी इसकी और पास मैं आट कर दो हैं उनके केज जमाओंगे जपान ने पैसी में एक दफ़ा आपका विजा रिफ्यूजड हो गया जपान का तो आपको सिक्स मेंस तक वेट करना पड़ है का आप सिक्स मेंस तक दोबारा अपलाई नहीं कर सकेंगे विजा ठीक है तो यह थी आज की इन्फरमिशन जपान से करना नबर है 058274-36189 ठीक है 198 मैं बात रिपीट आप रिक्वेस्ट करूंगा कि नमबर हमने दिये में सर्विस्टिस के लिए हैं आप देखते हैं जो कहते हैं जी डॉक्मेंटेशन क्या रिक्वाइट होंके मैं चेक्लिस बताते हैं सब चेक्लिस्ट वही होती है जो बाक चेक्लिस आपकी सबकी सेम होती है आपको टिप दे दी हैं मैंने बारहल यह थी आज की इंफ्रोमेशन यह थी आज की वीडियो जो गुड नीजी मेरे पास उमीद करता हूँ कि सारी इंफ्रोमेशन आपको क्लिर समझ आ चुकि हो कि जपान से रेलिवन्ट और बाकि अगर म कि जब कि जब करता है